अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है symbols in the novel Shutter Island. Shutter Island जिसको Dennis Lehane ने लिखा है, इसके ऊपर पहले भी मैं वीडियोस बना चुकी हूँ। प्लॉट समरी हमने डिस्कस की थी, फिर हमने इसके थीम्स डिस्कस किए थे। तो आज जो चीज़ हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है इसके symbols. Symbols क्या होते हैं, सबसे पहले ये बता देते हैं कि symbolism लिटरेचर के अंदर क्या होता है। Symbolism का मतलब है यूज़ ऑफ वर्ड्स या इमेजेस या कोई भी कैरेक्टर भी हो सकता है नावल का, कोई भी ऐसी चीज़ जो किसी दूसरी चीज़ को रिप्रेजेंट करे। ऑब्वियसली हर वर्ड का, हर इमेज का अपना एक मीनिंग होता है, लेकिन अपने मीनिंग के अलावा, अपने लिटरल मीनिंग के अलावा किसी सेकेंडरी मीनिंग को साथ में रिप्रेजेंट करना, उसको साथ में शो करना, इसको हम कहते हैं symbolism. अब इसकी कुछ एग्जांपल्स हो सकती हैं। क्या मैंने सिर्फ दो एग्जांपल्स हम मेंशन किए, हम काफ़ी कुछ इसमें ले सकते हैं। जैसे रेड कलर है, मैंने यहाँ कलर symbolism की एग्जांपल्स दी हैं। जैसे रेड कलर है तो रेड कलर अगर हम देखते हैं, अगर हमारा कोई फॉर एग्जांपल कोई भी ऑब्जेक्ट है हमारे पास, वो रेड कलर का है, कोई हमारा ड्रेस ही हो सकता है, वो रेड है, तो एक तो उसका ये मतलब है कि हमारा वो ड्रेस रेड है, लेकिन दूसरा मीनिंग ये हो सकता है कि रेड कलर वहाँ पे किसी और चीज़ को शो करे। अब वो क्या हो सकता है, सबसे ज़्यादा यूनिवर्सली जो रेड कलर यूज़ किया जाता है वो उसको रिप्रेजेंट करता है लव को, उसके अलावा डेंजर को भी कर सकता है, पैशन को भी कर सकता है और इवन ब्लड को भी कर सकता है। तो ये जो चीज़ें हैं ये कलर symbolism में आ जाती हैं। इसके अलावा दूसरा हम एग्जाम्पल ले सकते हैं ब्लैक कलर की। ब्लैक कलर किस चीज़ को सिंबलाइज करता है, वो शो करता है डेथ, ठीक है। इसके अलावा सौरो यानी सैडनेस, दुखी, गमगीन, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। उसके अलावा डार्कनेस और ईवल जिसके अंदर मैजिक वगैरह, ब्लैक मैजिक और ये चीज़ें आती हैं, तो ये चीज़ें भी ब्लैक कलर से ही सिंबलाइज होती हैं। तो ये कलर symbolism था। इसके अलावा कोई भी चीज़, अगर हम किसी नावल की बात करते हैं तो उस नावल के कैरेक्टर्स भी कभी कभी एज अ सिंबल एक्ट करते हैं। कभी कभी कोई इवेंट होता है, कभी कोई चीज़ होती है और कभी कोई कलर भी हो सकता है। तो चलें देखते हैं कि इस नावल के अंदर यानी Shutter Island के अंदर राइटर ने किस किस चीज़ को एज सिंबल इस्तेमाल किया है। सबसे पहला हमारे पास आ रहा है fire. Fire हम कहाँ देखते हैं इस नावल के अंदर कि आपको याद होगा, अगर आप लोगों को स्टोरी थोड़ी सी याद हो तो जो टेडी था, यानी कि जो मेन हमारा हीरो है एडवर्ड डैनियल्स, वो कहता होता है कि मेरी वाइफ, जिसको कि ओरिजिनली ये होता है एंड में जो हमें बताया जाता है कि उसने अपनी वाइफ को ख़ुद मारा था, ठीक है, उसने अपनी वाइफ को खुद मारा था। क्यों? क्योंकि उस, उसकी वाइफ ने बच्चों को डबो दिया था और वो थी एक मेंटली इल पर्सन, उसने अपने बच्चों को डबो के मार दिया था। फिर उसने कहा था कि मुझे भी मार दो क्योंकि अब मैं इस गिल्ट के साथ ज़िंदा नहीं रह सकती। तो टेडी क्या करता है, वो अपनी वाइफ को शूट कर देता है। एक्चुअली एंड में बताया जाता है कि ये हुआ था, लेकिन उससे पहले टेडी के जो दिमाग में एक स्टोरी थी वो क्या थी कि उसने अपनी वाइफ को खुद नहीं मारा, बल्कि एक बंदा है जिसका नाम है एंड्रयू लेडिस, और उसने उसकी वाइफ को जला दिया था, मतलब ज़िंदा घर में ही जला दिया था। तो इस तरह उसकी वाइफ की डेथ हो गई थी। ये थी टेडी की स्टोरी। तो इस तरह से fire का काफ़ी बड़ा किरदार है, क्योंकि वो कहता है कि मेरी वाइफ डोलरेस को fire ही की वजह से वो मर गई थी।
सो, इससे हमें पता चलता है कि fire रिप्रेजेंट करती है टेडी की फैंटेसी को, जो उसने अपने इर्द गिर्द एक फैंटेसी क्रिएट की हुई थी, एक फ़ेक अपनी आइडेंटिटी क्रिएट की हुई थी एक यूएस मार्शल की। तो ये जो सारी चीज़ें उसने अपने इर्द गिर्द फैंटेसाइज की हुई थी और जो रियलिटी से काफ़ी दूर थी, उनको रिप्रेजेंट करती है ये fire. इसके अलावा जब भी टेडी को हेलुसिनेशंस होते थे तो उसमें कहीं ना कहीं fire का एलिमेंट होता था, क्योंकि उसने ये चीज़ अपने दिमाग में बिठा ली थी कि एंड्रयू लेडिस ने उसकी बीवी को जला दिया था। तो इसीलिए fire जो है, क्योंकि ये चीज़ ही उसकी एक ख़ुद साख्ता हम कह सकते हैं बात थी, तो इसीलिए fire इस चीज़ को रिप्रेजेंट करती है। Fire के ऑपोजिट है हमारा नेक्स्ट सिंबल जो कि है water. और जैसे कि fire का मैंने बताया कि वो रिप्रेजेंट कर रही है फैंटेसी को, तो water यहाँ पे रिप्रेजेंट करेगा उसकी रियलिटी को, ठीक है। Fire जैसे इमेजिनेशन है तो ये रियलिटी है कि जो भी रियल में हुआ था उसके साथ, उस सब चीज़ को क्या रिप्रेजेंट करता है water. अब रियल में क्या हुआ था? रियल में हुआ था कि उसकी वाइफ ने डबो दिया था अपने बच्चों को एक लेक के अंदर, ठीक है, ये चीज़ हुई थी। तो अब ये रियलिटी में था और यही चीज़ हमें तब नज़र आती है जब फर्स्ट सीन था नावल का, टेडी का सी सिकनेस का सीन, जब वो आ रहा होता है आइलैंड की तरफ तो वो वहाँ पे समंदर की वजह से ना, कुछ लोगों को जो जिनको सी सिकनेस होती है उनको क्या होता है कि जब वो समंदर में ट्रैवल करते हैं तो उनकी तबीयत थोड़ी सी अजीब हो जाती है, उनकी दिल जैसे भारी सा होना स्टार्ट हो जाता है, उनको अजीब सा फील होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये चीज़ जो है ये टेडी के अंदर थी, इसको हम कहते हैं सी सिकनेस। तो वहाँ पे जो सी सिकनेस शो की गई थी वो भी हम कह सकते हैं कि वो यही चीज़ दिखाती थी, वो सी सिकनेस के एक्चुअल में इसकी जो वाइफ थी उसने अपने तीन बच्चों को डबो दिया था और मार दिया था। इसी वजह से उसको पानी से खौफ आता था या पानी से डर लगता था और पानी की वजह से उसका दिल ख़राब होता था। और यही पानी जो है ये रिप्रेजेंट करा है रियलिटी को। और एक और चीज़ हम देखते हैं कि पानी का मेजर कितना रोल है इस नावल के अंदर कि जो एशक्लिफ हॉस्पिटल है वो एक आइलैंड के ऊपर बना हुआ है और आइलैंड हमें पता है क्या होता है, a piece of land which is surrounded by water. Her side पे पानी ही होता है, मतलब टोटली सराउंडेड बाय water. जो दूसरी लैंड्स होती हैं कभी किसी की एक साइड पे पानी है, दो साइड पे पानी है, बट आइलैंड जो है वो पानी के बिल्कुल बीचों बीच होता है। तो वहाँ पे जाने का सिर्फ एक ही तरीका होता है कि हम वहाँ पे शिप्स के ज़रिए जा सकते हैं, क्योंकि वो इतनी दूर बीच में होता है। तो ये जो हॉस्पिटल है ये भी सराउंडेड बाय water है क्योंकि ये एक आइलैंड के ऊपर है जिसको यहाँ पे Shutter Island कहा गया है। और हम देखते हैं एक और पानी का जिक्र इस नावल के अंदर आता है जब रेन स्टॉर्म की बात आती है कि अजीब सा मौसम हो गया है और बारिश होने वाली है और रेन स्टॉर्म आ रहा है, तो यहाँ पे भी हमें पानी का एलिमेंट काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंट नज़र आता है। इसके अलावा जो उसकी वाइफ थी डोलरस, जब भी वो टेडी के ख्वाब में आती थी जब भी टेडी सोता था, जितने भी डेज़ थे, तकरीबन फोर डेज़ थे ना नॉवल के अंदर, तो उसके अंदर जब जब टेडी सो रहा है तो उसको ख्वाब आ रहे हैं और ख्वाब में मोस्टली उसकी वाइफ आ रही है और किस हाल में आ रही है कि उसके बाल हमेशा गीले हैं। तो ये भी क्या शो करता है उसकी रियलिटी कि उसकी वाइफ ने बच्चों को डबो के मार दिया था, ऐसी रियलिटी जिससे वो भागने की कोशिश कर रहा है और वो मुसलसल अपनी वाइफ को यही सोच रहा है कि भाई मेरी वाइफ को एंड्रयू लेडिस नामी बंदे ने मार दिया है और अब मुझे उसको ढूंढना है और उससे बदला लेना है। तो ये चीज़ जो है ये वो रियलिटी से भागने की कोशिश कर रहा है, तो वाटर वो रियलिटी है, वाटर उसी को शो करता है। नेक्स्ट सिंबल की तरफ मूव करते हैं तो वो है logs का। इतना मेजर सिंबल नहीं है, थोड़ा सा माइनर है, बट जैसे वाटर और fire ये काफ़ी मेजर symbols में आते हैं। logs का क्या जिक्र है कि आ, हम जब वो जा रहा होता है टेडी तो वहाँ लाइक जब इन्वेस्टिगेशन करता है हॉस्पिटल के अंदर हर चीज़ की, तो वहाँ पे उसको दिखता है कि एक जगह लाइक जिधर पानी है वहाँ पे logs तीन पड़े हुए हैं। जैसा कि आप लोगों को याद होगा प्लॉट summary में हमने डिस्कस किया था कि वो काफ़ी चीज़ों को नोटिस करता है कि पत्थर ऐसे आ, इस तरह से लाइक पाइल की सूरत में, एक ढेरी की सूरत में क्यों पड़े हैं, रेचल ने कोई क्लूज़ मेरे लिए छोड़े होंगे, जैसे उसको एक लॉ ऑफ फोर की चिट मिलती है जिसके ऊपर लिखा होता है पूरा लॉ, तो वो मतलब रेचल के दिए गए क्लूज़ को इकट्ठा कर रहा होता है ताकि वहाँ से वो उस मैसेज तक पहुँच सके जो रेचल उनको कन्वे करना चाहती थी, जिसकी वजह से रेचल वहाँ से भागी। रेचल का केस आप लोगों को याद होगा कि वो रेचल सुलेंडो जो कि एक पेशेंट थी उसी ही को इन्वेस्टिगेट करने के लिए एशक्लिफ हॉस्पिटल में आता है कि वो कहाँ अचानक से डिसअपेयर हो गई है। तो उसके क्लूज़ को जब इकट्ठा करता है तो वहाँ पे उसको एक जगह logs मिलते हैं, तीन logs होते हैं सी शोर के करीब वो रखे गए होते हैं। वो कहते हैं ये रेचल की तरफ से ही रखे गए, रेचल ने कोई हिंट छोड़ा है हमारे लिए। लेकिन एक्चुअली वो क्या होता है कि वो उसके तीन बच्चे बच्चों को शो करता है जिनको उसकी बीवी ने डबो के मार दिया था, क्योंकि उसके तीन ही बच्चे थे। तो जब भी वो logs देखता है उसको अजीब सा कुछ फील होता है, क्योंकि वो वो रियलिटी की तरफ जाने लग रहा होता है उन logs को देख के जिससे वो भागना चाहता है, जिसकी तरफ वो नहीं जाना चाहता। तो वो logs जैसे पानी के ऊपर फ्लोट कर रहे होते हैं वो बिल्कुल वैसे लग रहे होते हैं जैसे उसके बच्चों की डेड बॉडीज़ पानी के ऊपर फ्लोट कर रही थी। हमारा नेक्स्ट सिंबल है lighthouse का। lighthouse भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हम कह सकते हैं, fire and water के बाद थर्ड नंबर में हम इसको ले सकते हैं। इसकी क्या इंपॉर्टेंस है lighthouse? सबसे पहले आप लोग ये लाइक मैं रिमाइंड करवाती चलूँ कि lighthouse था, उसकी क्या प्लेस थी या क्या रोल था नॉवल के अंदर। lighthouse novel की एंडिंग की तरफ जो तकरीबन थर्ड या फोर्थ डे था वहाँ पे जाके वो लोग, उसको क्यूरियोसिटी होती है टेडी को और वो चक को भी कहता है जो उसका पार्टनर होता है कि हमें lighthouse की तरफ जाना चाहिए। lighthouse की तरफ क्यों जाना चाहिए? क्योंकि उसको लगता है जैसे कि केव वाला एक सीन आता है उसमें रेचल सुलेंडो उसको बताती है कि ये लोग जो हैं, ये जो डॉक्टर्स हैं, ये मिल के कुछ साइकोट्रॉपिक ड्रग्स के नाम से ड्रग्स इनको देते हैं, जिनसे इनकी मेमोरी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता वाइप आउट हो जाती है और ये मेंटली इल हो जाते हैं। वो पेशेंट्स भी जो फिट होते हैं कि उनको जान के जो है वो उनका दिमागी तवाज़ुन जो है वो ख़राब कर देते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे डॉक्टर थी, मुझे पता चल गया ये इस तरीके से यहाँ पे कुछ गलत काम चल रहा है तो मेरे साथ भी अब ये यही करने लगे हैं। तो मतलब वो ये सारी जब स्टोरी उसको सुनाती है तो उसको होता है टेडी का दिमाग क्लिक करता है कि ये सब काम जो है, ये सारा जो प्रोसीजर है, ये lighthouse में ही होता होगा। तो lighthouse की तरफ वो जाने लगते हैं कि चक मिसिंग हो जाता है, लाइक चक उससे खो जाता है, हम ये कह सकते हैं कि टेडी और चक अलग अलग हो जाते हैं। तो वहाँ पे टेडी को शक पड़ता है कि ये लोग यकीनन चक को वहीं पे लेके गए होंगे उस lighthouse के अंदर। तो इस तरह से lighthouse जो है वो एक मिस्टीरियस प्लेस के तौर पे इस नावल के अंदर दिखाई गई है और ये हम कह सकते हैं कि सिंबलाइज करती है रेवलेशन को, रेवलेशन ऑफ ट्रुथ, कि सच्चाई पता चलती है lighthouse के अंदर पहुंचने के बाद ही। lighthouse के अंदर जाने के लिए भी उसको बड़ी हम कह सकते हैं कि मुशक्क़त करनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे गार्ड्स वगैरह होते हैं, वो अंदर नहीं जा पा रहा होता। उसको फिर वो गाड़ी को थोड़ा ब्लास्ट करता है, उसके अंदर पीछे एक अपनी tie जो होती है वो उसको डाल देता है और फिर गाड़ी को आग जला के ब्लास्ट करता है। तो जब वो ब्लास्ट होती है फिर सारे लोग, सारे गार्ड्स उस तरफ मुतवज्जो हो जाते हैं, तो वो जल्दी से lighthouse के अंदर चल जाता है। तब भी उसको एक दो गार्ड्स को मार के जाना पड़ता है अंदर, मतलब उनको बेहोश करके जाना पड़ता है। तो जब वो अंदर जाता है वो वहाँ पे क्या देखता है कि वहाँ पे डॉक्टर कॉले होता है और lighthouse जैसा कि उसने सोचा था कि अंदर पता नहीं कोई बिल्कुल मेडिकल सेटअप होगा, ऐसा नहीं होता। बहुत डार्क सी एक प्लेस होती है और ज़्यादा कुछ वहाँ पे होता भी नहीं है। सिर्फ कुछ बोर्ड्स पे लाइक जैसे नोटिस बोर्ड्स वगैरह होते हैं थोड़े से एक दो, और उसके अलावा एक टेबल चेयर होती है जिस पे डॉक्टर कॉले होते हैं और टेबल के ऊपर वो सारे हिंट्स और क्लूज़ पड़े होते हैं जो टेडी ने जमा किए थे। इवन टेडी की नोट पैड और डायरी वगैरह सब कुछ वहाँ पे ही पड़ा होता है। तो वहाँ पे उसको बताता है डॉक्टर कॉले सारी हकीकत जो होती है कि वो कैसे प्रिटेंड कर रहा है यूएस मार्शल बन के, जबकि वो यूएस मार्शल है ही नहीं। चक जो कि चक उसका पार्टनर है ही नहीं, वो तो डॉक्टर शिहान है और डॉक्टर था, था उसका, इसीलिए वो उसके साथ साथ फिर रहा था। मतलब सारी जो भी सच्चाई होती है और ये कि वो खुद ही एडवर्ड डैनियल्स तो वो है ही नहीं, वो एंड्रयू लेडिस है और उसकी वाइफ को उसने खुद ने मारा था। ये सारी चीज़ें वो उसको वहाँ पे बताता है। तो इसीलिए lighthouse को हम कह सकते हैं कि वो रिवलेशन ऑफ ट्रूथ ऐसी जगह है जहाँ पे सारी सच्चाई खुल के सामने आई है टेडी के। और इसके अलावा लेबोटमी का जो प्रोसीजर होता है, जो वो बाद में टेडी के साथ लाइक नॉवल की जो एंडिंग है उसमें बताते हैं कि अब टेडी जो है वो लेबोटमी के प्रोसीजर से गुजारा जाएगा। ये कौन सा प्रोसेस है जिससे उसकी मेमोरी को कम्प्लीटली ख़त्म कर दिया जाएगा, उसकी जो टेरिबल मेमोरीज़ हैं उनको कम्प्लीटली ख़त्म कर दिया जाएगा ताकि वो अपनी बाकी की ज़िंदगी को आसानी से गुजार सके। और वो जो प्रिटेंड कर रहा है यूएस मार्शल बनना, वो इसीलिए कर रहा है क्योंकि उसकी जो टेरिबल मेमोरीज़ हैं जो उसको बार बार हॉन्ट करती हैं, अंदर से सताती हैं, वो उसकी वजह से अपनी लाइफ को अच्छे से गुजार नहीं पा रहा, क्योंकि उसको दुख है कि उसकी बीवी ने उसके तीन बच्चों को मारा, फिर उसने अपनी बीवी को मार दिया। तो ये जो सारा उसका एक हम कह सकते हैं सदमा या शौक उसके ब्रेन को लगा था इन चीज़ों से, उससे दूर भागने के लिए उसने खुद को यूएस मार्शल बना लिया, उसने एक बंदा एंड्रयू लेडिस क्रिएट कर लिया, बल्कि उसने अपने आप का नाम चेंज करके एंड्रयू लेडिस को दूसरा बंदा बना लिया और ख़ुद का नाम एडवर्ड डैनियल्स कर लिया और उसने कहा कि मैं उस बंदे को ढूंढ के मारूंगा। तो ये जो सारी चीज़ है, ये सारी सच्चाई उसको वहीं पे पता चलती है और इसी से भागने के लिए या इसी को ख़त्म करने के लिए हम कह सकते हैं डॉक्टर उसके ऊपर लेबोरेटरी का प्रोसेस करने लगते हैं और वो भी यकीनन उसी lighthouse के अंदर ही होना होगा, क्योंकि नॉवल की जब एंडिंग होती है तो वो उसी तरफ ही जा रहे होते हैं। सो ये थी lighthouse का सिंबल। और नेक्स्ट सिंबल हमारे पास है टेडीज tie. और ये tie इतना लाइक मेजर नहीं हम कह सकते, बट इसका जिक्र ज़रूर करेंगे। वो ये है कि पिंक से कलर की एक फ्लोरल प्रिंट वाली tie उसने लगाई होती है टेडी ने, और ये गिफ्ट है उसकी वाइफ डोलरेस की तरफ से, उसने दिया था एक बार उसको, इसीलिए उसको काफ़ी अटैचमेंट होती है। लेकिन नॉवल में इतना ये नहीं, स्टार्टिंग में बस दिखाया जाता है कि उसको अपनी tie से कुछ अटैचमेंट है, यानी कि वो अपनी tie को बार बार लाइक देख रहा है, कुछ ऐसा कुछ कुछ तो tie के सिग्निफिकेंस है, ऐसा फील होता है। बट एक्चुअली क्या होता है कि वो उसकी वाइफ की तरफ से गिफ्ट होता है और ये शो करता है कि वो अपनी वाइफ से कितना ज़्यादा अटैच्ड है, इसीलिए तो वो वाइफ का किलर जो है वो ढूंढ रहा है और वो एक्चुअली वो किलर खुद है, तो ये वो शुरू में नहीं जानता होता। और साथ ही साथ दूसरा इसका जो रुख है वो हम ये देख सकते हैं, जो मैंने पहले भी थीम्स में आई के जिक्र किया था, वो ये था कि आ, इसकी वीकनेस शो करती है जो वीकनेस टेडी की नेचर या टेडी के पर्सनैलिटी के अंदर है। क्योंकि यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो पिंक कलर है वो मोस्टली, और जो पिंक लाइक फ्लोरल डिज़ाइन है वो फेमिनिन साइड को रिप्रेजेंट करता है। ऐसा नहीं मैं कह रही कि फेमिनिन साइड वीक होती है, बट ऑब्वियसली मेन जो हैं वो एसोसिएटेड हैं एक स्ट्रेंथ के साथ, तो फीमेल या फेमिनिन साइड जो एसोसिएटेड है वो एक डेलिकेसी और नाजुकी के साथ। ज़रूरी नहीं है कि सब ऐसे ही हों, लेकिन ये एक एसोसिएशन है और स्पेशली लिटरेचर के अंदर भी है, तो इसीलिए इस एसोसिएशन को अगर हम दिमाग में रखें तो टेडी की एक फेमिनिन या हम कह सकते हैं डेलिकेट साइड दिखाई गई है, या थोड़ी सी लाइक कंपैरेटिवली वीकर साइड। वो किस लिए कि टेडी जो कि अपनी ही सच्चाई से भाग रहा है, अगर उसकी इतनी वीकर साइड या ये इस तरह का एक उसके अंदर रुख ना होता तो उसको चाहिए था कि वो उसको फेस करता, अपनी इस रियलिटी को फेस करता, लेकिन वो उससे भाग रहा है और मतलब ये उसकी वीकर साइड एक तरह से दिखाई जा रही है, तो ये चीज़ भी इसी के अंदर आती है। सो, यहाँ पे हमारे symbols होते हैं कंप्लीट। ये था हमारा लास्ट सिंबल। I hope आप लोगों को ये symbolism इस नॉवल का क्लियर हो गया होगा। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा and please subscribe to my channel ताकि आपके पास मज़ीद इस तरह की वीडियोस पहुँचती रहें। Thanks for watching the video. Until the next video, अल्लाह हाफिज़।